हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। तो हम लोग फिर अध्ययन करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ की Maths Chapter-9 ही है, 9.1 का क्वेश्चन नंबर 14। यहाँ पे एक फिबोनाची अनुक्रम दिया गया है। फिबोनाची अनुक्रम में उसके प्रथम और द्वितीय पद समान रहते हैं और उसे परिभाषित करने का तरीका ये है, मतलब उसके एनवें पद को इस तरह से हम शो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे एन का मान 2 से ज़्यादा है, हमको निकालना है A N plus one upon A N, जबकि एन बराबर 1 2 3 4 5, ठीक है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे देखिए प्रथम पद तो दिया हुआ है आपके क्वेश्चन में ही और द्वितीय पद भी दिया हुआ है, दोनों का मान 1 है। ए एन बराबर ये संबंध दिया हुआ है, ये किसके लिए ट्रू है, एन का मान जब 2 से ज़्यादा है। तो जब एन का मान हम 3 रखेंगे यहाँ पे तो ए थ्री, यहाँ पे ए थ्री माइनस वन हो जाएगा, यहाँ पे ए थ्री माइनस टू, आपको एन की जगह पे रखना है। थ्री माइनस वन टू, मतलब ए टू मिलेगा, यहाँ पे थ्री माइनस टू करेंगे तो ए वन, तो ए टू का मान भी 1 है, ए वन का मान भी 1 है। तो जब ए टू और ए वन का मान यहाँ पे लिख देंगे तो कितना मिल जाएगा, ए थ्री टू मिल जाएगा। जब एन बराबर 4 लेंगे तो आपको एन की जगह क्या रख देना है, 4, तो four minus one three, A four minus two यहाँ पे है तो टू आ जाएगा। तो ए टू का मान तो 1 है और ए थ्री का मान अभी हमने निकाला है 2, तो ए फोर हमको मिल जाएगा 3। इसी प्रकार से एन बराबर 5 रखेंगे तो हमको यहाँ पे ए फोर, यहाँ पे ए थ्री मिल जाएगा। तो ए फोर का मान मिला है 3 और ए थ्री का मान मिला है 2, तो इस तरह से हमको ये मिल गया, ए फाइव मिल गया 5। एन बराबर 6 रखने पे क्या मिलेगा, तो ये मिलेगा यहाँ पे A five plus A four, इसका मान 5 था, इसका मान 3, तो कितना हो गया 8, ठीक है। अब आपको निकालना क्या है, हमको निकालना है जब एन का मान 1 2 3 4 5 है तो A N plus one upon A N का मान निकालना है। तो इस तरह से आपको लिख लेना है। तो जब एन बराबर 1 रखेंगे तो यहाँ पे कितना मिल जाएगा, one plus one upon A one, मतलब A two upon A one. तो ए टू का मान कितना मिला था, ए टू का मान था 1 और ए वन का मान भी 1 था, तो कितना मिल गया 1। फिर यहाँ पे एन बराबर 2 रखेंगे तो A two plus one upon A two, ये हो जाएगा A three upon A two, तो टू अपान वन मतलब टू। फिर यहाँ पे एन बराबर 3 रखेंगे तो A three plus one upon A three, A four upon A three हो जाएगा बराबर थ्री अपान टू। फिर यहाँ पे एन बराबर 4 रखेंगे जब, तो A four plus one upon A four मतलब A five upon A four, तो फाइव अपान थ्री मिल जाएगा। फिर यहाँ पे एन बराबर जब 5 रखेंगे तो A five plus one upon A five, तो A six upon A five, तो ए सिक्स का मान है 8, इसका मान है 5। तो इस तरह से क्वेश्चन हमको सॉल्व करना है। आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। जो भी डाउट है कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा and thank you very much, I love you, thank you.